गुद इवनिंग दियर स्टुडेंट्स, हाव रियू? प्लीज ओपन दिस बुक चिल्रन, टॉप डैट, आज हम इसमें वर्कशीट नमबर 27 करेंगे, ओके चिल्रन, 26 सक्सो सबने कर लिया होगा, ओपन, पेज नमबर 74, एंड वर्कशीट नमबर 27, लुक केरफुली, देखेगा, अंकी मात्रा लगाकर दुबारा लिखी, यह है, देखेए, बदर, इसमें अंकी मात्रा कहां लगी है, बौक के उपर बं, द, र, बंदर, ओके, ऐसे ही, लगूर, लंगूर, लोक के उपर अंकी बिंदी, लंग, गूर, लंगूर, अग, ओ के उपर अंकी बिंदी, अंक से अंगूर बरना, ग, ठीक है, बंदर, लंगूर, अंग, उके, same ऐसे ही यह दगा, चदन, सुगध, इनको राइट कैसे बनाएंगे पहले तो ऐसे ही उतारेंगे आप, दगा, दोके उपर अंकी बिंदी, गा, दंगा, चोके उपर अंकी बिंदी, दनो चन्धन, सेम ऐसे ही सुगंद लिखने का तरीका देखेगा धो के उपर आपने स्पेस छोड़ा है ऐसे ही हमने स्पेस छोड़ा है ऐसे ही आपको भी छोड़ना है दंगा, चंदन, सुगंद तो अंकी बिंदी की एक्सरसाइज आपकी कम्प्लीट हो गई न नेक्स्ट है चंदरबिंदू की एक्सरसाइज ये क्या है सबको मात्रा लगा कर दुबारा लिखना है बासूरी, बासूरी, बा के उपर चंदरबिंदी, सूरी, बासूरी दात, दा के उपर चंदरबिंदी, दातो, दात, महेगा, म, हो के उपर चंदरबिंदी, महेगा फिर से देखी, बा, सूरी, दात, महेगा नेक्स्ट साइड, पाच, सूड, साब ये रौंग है, इनमें आपको चंदरबिंदी लगानी है, वो कैसे लगाएंगे? पाच, पा के उपर चंदरबिंदी, पाच, पाच, सू, सू के उपर चंदरबिंदी, सूंड, सूंड, ठीक है? यहाँ पर नीचे भी बिंदी लगेगी, ठीक है? फिर है साब, सा के उपर चंदरबिंदी, साब, साब, ओके? सुन्ड सांप पाँच सुन्ड सांप ओके चिल्डर सबने देखा वीडियो को ओन करके ध्यान से समझके तब आप exercise लिखेंगे ये क्या है अह की मात्रा ठीक है दूख हो दुख अत पुन इसमें कैसे मात्रा लगाएंगे दुख हो नहीं होगा कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जिनमें निश्चित होता है कि दू के बाद ही बिंदी लगनी है ऐसा ही दुख वर्ड है कि दू के बाद बिंदी होती है और कि फिर खो लिखा जाता है दुख नहीं बोला जाता है कुछ रूल्स होते हैं दू के बाद अह की बिंदी लगेगी खो लेकिन सिंपली बोला क्या जाएगा दुख नीचे का अ तौ पे अह की बिंदी तह अतह नेक्स्ट है पुन अह की बिंदी पुनह दुख अतह पुनह दूसरे साइट देखेगा ये क्या है सने प्रात छे तो कैसे लिखेंगे इसको सने हैं सो नई अह अह की बिंदी सने हैं प्रात अह की बिंदी प्रात अह छो और अह की बिंदी छो मितलब सिक्स नमबर जिसे बोलते हैं सिक्स नमबर इंग्लिश में हिंदी में छे छे नमबर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे 5 के बाद जो आता है 1, 2, 3, 4, 5, 6 5 के बाद जो 6 नंबर होता है उसे 6 बोलते है सनेह प्रातह 6 तो ये कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए ये exercise ये हमने आपको lesson करवा दिया है ने class में बहुत अच्छे से नेक्स्ट है worksheet 28 ये तो आप खुद भी कर सकते हैं लेकिन फिर भी हमने आपके सहूलियत के लिए आपको easy करने के लिए ये करा दिया है क्या करना है इसमें ये पेड दिये हैं उपर mango tree है नीचे apple tree है नीचे दिये गए खाली इस्थानों में आठ फलों के नाम लिखिए वो याद कीजिए एट fruits नेम लिखने हैं और learn भी करने हैं पहला है आमो आम नमबर टू से बो से थ्री केला केला फोर लीची लीची फाइफ अनार अनार सिक्स पपीता पपीता सेविन अंगूर अंगूर और एट लास्ट नाश पाती नाश पाती फिर से बोलेंगे वन टू एट fruits नेम आम, सेब, केला, लीची, अनार, पपीता, अंगूर, नास पाती बेटा ये learn तो आपको हो जाएंगे लेकिन लिखने की भी आपको practice करनी हैं क्योंकि एग्जाम में कुछ भी आ सकता है ओके बिटा, थेंक यू